नमस्कार, मैं हूं मीनाक्षी गुप्ता। स्वागत है आपका H S news के लंच बुलेटिन में। दिल्ली के special commissioner S N Srivastava को दिल्ली का अब नया पुलिस कमिश्नर बनाया गया है। कल से वो अपना चार्ज संभालेंगे।
एस एन श्रीवास्तव को पुलिस कमिश्नर बनाने की हरी झंडी गृह मंत्रालय ने दे दी है। इसके बाद उपराज्यपाल अनिल बैजल ने आदेश जारी कर दिया है। दिल्ली के मौजूदा पुलिस कमिश्नर amulya patnaik उनतीस फरवरी को रिटायर हो रहे हैं।
दिल्ली हिंसा में मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। मरने वालों का आंकड़ा उनतालीस तक पहुंच गया है, जबकि सैकड़ों की संख्या में लोग घायल हैं।
Delhi Police ने अड़तालीस लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज कर ली है। दिल्ली की गलियों में सुरक्षा बलों की ओर से लगातार शांति बनाए रखने की अपील की जा रही है। हिंसा की जांच करने के लिए पुलिस की ओर से एस I T का गठन भी कर दिया गया है।
दिल्ली के नॉर्थ ईस्ट इलाके में हुई हिंसा के बाद जुम्मे का आज पहला दिन है। Delhi Police के लिए आज दोहरी चुनौती का दिन है।
Delhi Police के सामने सुरक्षा व्यवस्था की बड़ी चुनौती होगी। आज साउथ दिल्ली के जामिया में जुम्मे की नमाज पढ़ने के बाद मार्च निकाला जाएगा। ये मार्च जामिया के जामा मस्जिद से सेंट्रल कैंटीन तक निकाला जाएगा। ऐसे में पुलिस कोशिश करेगी कि ये शांतिपूर्वक निकल जाए और कोई भी अप्रिय घटना ना हो।
दिल्ली हिंसा का शिकार हुए I B officer Ankit Sharma की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुकी है। रिपोर्ट में कई चौंकाने वाले खुलासे हुए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अंकित के शरीर पर चार सौ बार चाकू से वार किया गया।
इस रिपोर्ट के मुताबिक अंकित के शरीर पर चाकू के कई गहरे कट मिले हैं। Ankit Sharma की हत्या का आरोप आम आदमी पार्टी के पार्षद Tahir Hussain पर लगा है। इस मामले में आरोपी Tahir Hussain के खिलाफ गुरुवार को हत्या, आगजनी और हिंसा फैलाने का केस दर्ज कर लिया गया था। केस दयालपुर थाने में दर्ज हुआ है।
दिल्ली के Centre for Power Air Studies के कार्यक्रम को रक्षा मंत्री Rajnath Singh, C D S general Bipin Rawat और वायुसेना के प्रमुख air chief R K S Bhadauria ने संबोधित किया।
कार्यक्रम को संबोधित करते हुए Rajnath Singh ने कहा, बालाकोट हवाई हमले ने भारत का ये स्पष्ट संदेश भेजा कि सीमा पार बने बुनियादी ढांचे आतंकवादियों के पनाहगार नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा कि बालाकोट हवाई हमले ने सीमा पार सिद्धांतों को फिर से लिखे जाने को बाध्य किया। इस हमले ने हमारे संकल्प और क्षमता को दिखाया।
सी पी आई नेता kanhaiya kumar पटना में संविधान बचाओ नागरिकता बचाओ रैली के दौरान राष्ट्रगान भूल गए।
दरअसल कन्हैया की रैली में जब राष्ट्रगान गाया गया तब उन्होंने अंतिम दो लाइन में जन गण मंगल के बदले जन गण मन गा दिया। हालांकि बाद में उन्होंने अपनी इस गलती का एहसास किया। इसके बाद उन्होंने राष्ट्रगान को पूरा किया। इसके बाद से उन्हें लगातार सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जा रहा है।
मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने मुंबई में अवैध रूप से रह रहे पाकिस्तानी और बांग्लादेशियों के खिलाफ एक मुहिम छेड़ रखी है। अब औरंगाबाद में मनसे ने एक पोस्टर जारी किया है।
पोस्टर में मराठी में लिखा है, पाकिस्तानी और बांग्लादेशी घुसपैठियों की जानकारी देने वाले को पाँच हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। इससे पहले भी मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने घुसपैठियों को निकालने के लिए रैलियां की थी। उसमें मनसे कार्यकर्ताओं ने कहा था कि इन लोगों को निकालने के लिए हमने अपने स्टाइल में तैयारी कर ली है। घुसपैठियों को बाहर निकालने के लिए कई पोस्टर भी लगाए गए थे,
Coronavirus ने दक्षिण कोरिया और जापान को भी अपनी चपेट में ले लिया है। दक्षिण कोरिया में अब तक दो हज़ार Coronavirus के केस सामने आ चुके हैं,
जबकि तेरह लोगों की मौत की खबर है। वहीं खबरों के मुताबिक जापान में भी एक सौ नब्बे लोग कोरोना से पीड़ित हैं। ऐसे में एहतियात बरतते हुए भारत ने ऑन अराइवल वीजा बंद कर दिया है। कोरोना के खतरे को देखते हुए अमेरिका और दक्षिण कोरिया की सेना ने अपने संयुक्त अभ्यास को स्थगित कर दिया है। कोरोना के संकट को देखते हुए सऊदी अरब ने हज यात्रा से पहले मक्का और काबा की यात्रा पर भी रोक लगा दी है।
एक अप्रैल से Vodafone और Idea की सर्विसेज महंगी हो जाएंगी। कंपनियों ने मोबाइल डाटा के लिए शुल्क बढ़ाकर मिनिमम पैंतीस रुपए प्रति जी बी दर करने की मांग की है।
ये मौजूदा दर का करीब सात आठ गुना है। कंपनी ने इसके साथ ही एक निर्धारित मासिक मूल्य के साथ कॉल सेवाओं के लिए छह पैसे प्रति मिनट की दर तय करने की भी मांग की है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार कंपनी ने ए जी आर बकाये के भुगतान के लिए अठारह साल की समय सीमा की मांग की है। इसके साथ ही कंपनी ने कहा है कि उसे ब्याज व जुर्माने के भुगतान से तीन साल की छूट भी मिलनी चाहिए।
बॉक्स ऑफिस पर आज Taapsee Pannu starrer film Thappad release हो गई है। फिल्म को अनुभव सिन्हा ने डायरेक्ट किया है।
फिल्म रिलीज से पहले ही मध्य प्रदेश में टैक्स फ्री हो गई थी। थप्पड़ की स्क्रीनिंग अटेंड करने के बाद सेलेब्स ने सोशल मीडिया पर रिव्यू शेयर किया था। सभी ने थप्पड़ को पावरफुल और मस्ट वॉच मूवी बताया था।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल एच एस न्यूज़ को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।